हलो दोस्तों कैसे हो आपका स्वागात है तिरपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा दसमी सीवेसी एंसी आटी के अंतरगत MCQ और हमारा यहाँ चैप्टर जो आया है जैप प्रक्रम यानि देखा जाए तो लाइफ प्रोसेसिंग काफी महत पून है और यहाँ पर हम जैप्रक्रम के अंतरगत सारे कोशन को जो है बहुत ही अच्छे ढंक से समझने के कोशिश करेंगी और यह सारे होगे आपके MCQ के अंतरगत और यह MCQ हर एक एक जायम के लिए महत पून रहेगा चरहे आपका बोर्ड एक्जायम हो चरहे कोई यह बचे का कॉपून हो तो हर एक जगह महत पून रहेगा और सबसे महतुपून बात है कि यह Hindi English दोनों माद्यम में आपके समक्ष रखा जाएगा तो यह काफी महतुपून हो जाता है चलिए देखते हैं हमारा यहां कोशन क्या आया है हम जो यहां chapter कर रहे हैं काफी महतुपून है जैप्रक्रम यह कक्षा 10 मी सिवे सी एंसी आटी के अंतरगत है और देखा जाए तो यह काफी महतुपून exam point of view से बनता है और जो बचे complete exam के तयारी कर रहे हैं उनके लिए भी काफी महतुपून यह रहने वाला है इसमें हम हर एक कोशन को analyze करेंगे समझेंगे इसके fact को भी analyze करेंगी तो यह काफी महतुपून आपके लिए रहेगा और इसमें हम हर एक बात को गहराई पुरुबक आपके समक्ष रखेंगे तो चलिए देखते हैं हमारा यहा कोशन क्या आया है कोशन जो हमारा आया है यहाँ पर देखा जाए तो कोशन है इसका आपको एक बात पता हो तो इसका अंसर आप देना बहुत ही असान हो जाएगा मानव हर दे में चार कक्ष होती है यह तो आपको पता ही होगा कि मानव हर दे में चार कक्ष होती है उपरी आदे भाग में दो होती है आट्रियस यानि एक वचन अलिंदा होती है और निचले आदे भाग में दो निलिय होता है यानि देखा जाए तो आदे भाग उपरी भाग में जो है आर्ट्रियस होते हैं और निचले भाग में निलिय होते हैं तो ये काफी महतपून है यानि अलिंदा देखा जाए तो उपड़ी पाठ में होता है और निचली पाठ में निलिय होता है हलाकि बाया और दाया निलिया मजबूत कक्ष होती है यानि देखा जाए, तो बाय और दाये, निलिया बहुत काफी मजबूत कक्ष होते हैं बाया निलिया हिरदाय का सबसे मजबूत कक्ष होते हैं और बाया, अलिंदा जो होता है, वो पूरे सरीर में आकसिजन युक्त रक्ट पंप करता है यानि देखा जाए तो बाया अलिंदा जो होता है पूरे जो है शरीर में oxygen युक्तरक्त का pump करता है तो इसका मतलब क्या अंसर हुआ दाया वेंट्रिकल दाया देखिए बाया अलिंदा है लेकिन यहाँ पर C option आपका सही है दाया वेंट्रिकल यानि वेंट्रिकल जो काफी महतवपून है इसको हम अलिंदा भी बोलती है यानि दाया अलिंदा जो है काफी मजबूत है ठीक है तो यह काफी महतवपून बात यहाँ पर दशाया गया है कि यहाँ पर है दाया वेंट्रिकल C option आपका सही है चले देखते ह अगला कोशन क्या है यहां पर जो हमारे समक्ष कोशन आया है कोशन है क्या होता है जब रक्त में पीच कम हो जाता है तेकि इंसान में अक्सर देखा गया है कि रक्त में पीच की वेल्यू जो है कम हो जाता है लेकिन यहां कोशन यही है कि अगर रक्त में पीच का मान कम हो तो इंसानों पर क्या प्रभाब पड़ेगा ए मस्तिक में रक्त क्या पूर्ति कम हो जाती है या भी हिमोगलोबिन की अक्सिजन से संब्दता कम हो जाती है या दिल की धरकर गती कम हो जाती है यहाँ पर कोशन बहुत ही इंट्रेस्टिक है ठीक है कि क्या होता है जब रक्त मे pH के मान कम हो जाता है तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर काफी महत्पूर्ण बात आती है कि मस्ति में रख्ट क्या पूर्ती कम हो जाती है ऐसा नहीं होता है ठीक है pH के मान कम होने से मनिश्टिक में रख्ट क्या पूर्ती कम हो जाती है ऐसा नहीं होता है इमोगलोबिन की ऑक्सिजन से सम्बनता कम हो जाती है या यानि देखा जाये तो इसका B आप्शन सही है तो देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है क्या सच है कि सेकहारी जानवरों की छोटी आथ मसहारी कि तुल्ला में लंबी होती है कोशन समझे साकाहारी जानवरों की छोटी आथ होती है साकाहारी जानवरों की आथ छोटी आथ जो होती है मसहारी की तुल्ला में लंबी होती है कि जो मास खाने वाले जीव होते हैं उनका आप जो होता है छोटी होती है लेकिन जो घास उस खाते है उनका आप जो होता है लंबी होती है क्या ये बात सत्य है कि साकहारी जनवरों की छोटी आथ मसहारी के तुलना में लंबी होती है तो इसका आप्शन क्या हो सकता है क्या आप समझते हो मैं आपको एक बात बताऊँ कि साकहारी जीवों में छोटी आथ मसहारी के तुलना में लंबी होती है यानि देखा जाए तो छोटी आत लंबी होती है यह इसमें कोई बुराइग नहीं है साकाहारी जारवर घास कहते हैं जिसमें इस लोज होता है जिसे पचाने में बहुत काफी लंबा समय लग जाता है क्योंकि आपको पता है जो घास होती है और प्राइमरी सोर्स को पचाने में बहुत ही लंबा समय अवधी लग जाता है इसलिए सकारी जीवों में स्रुलोस को पचाने के लिए लंबी छोटी आत की अवशकता होती है यानि छोटी आत लंबी होना जरूरी है अगर छोटी आत लंबी नहीं होगा तो स्रुलोस के पाचन नहीं हो पाएगा तो इसलिए सकारी जानवरों की छोटी आत जो होती है लंबी होती है और मासहारी की छोटी इसलिए होती है क्योंकि मासहारी जीव जो होते है टक्षनी से भोजन पचा देती हैं तो इसका मतलब यहां पर जो statement दी गई है वह statement सत्य है यानि बी option आपका सही है तो यह बी option के साथ आप जा सकते हो बी option आपका सही है चलिए देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है कि निमलिकित में से कों सा एंजाइम तेल और बाशा को सरल फैटी एसिड में बदल देता है निमिलिकत में से कौन सा एंजाइम तेल और वाशा को सरल फैटी एसिट में बदल देता है A. टिपसीन B. सुर्लोज C. लिपेज D. एमाईलेज कोश्टन काफी इंट्रेस्टिंग है ठीक है यहाँ पर जो लिपेज लिखा हुआ है उसको हम लिपेज भी कह सकते हैं हिंदी में लिपेज को लिपेज कहते हैं ठीक है यानि C. लिपेज यहाँ इंग्lis वर्ड में रहा है तो आप конфьюज मत होना यहाँ लिपेज समझना क्योंकि इंग्लिक्न हिंग्लिक्यों दोणों यहाँ पर same ही रहते हैं लाइपेज और एमाईलेज एक तरह का पाचक ही एंजाइम है लाइपेज एंजाइम सरीर को बासा पचाने मदद करता है यानि लाइपेज जो है सरीर में बासा पचाने मदद करता है और यह अगनास्य द्वारा बनता है यानि पैंक्रिस ग्लाइंड के द्वारा यह बनता है जिसे हम हिंदी में अगनाश्य कहती है और खाने पर पाचान तरंतर में जारी होता है जमकोजी खाते हैं तो पाचान तरंतर से ही जारी होता है तो इसका मतलब जो है कि इंजाइम जो है तेल और वाशा को सरल फैटरी में बदल देता है कौन बंदलता है सी लाइपेज यानि सी ओप्षन आपका सही है सी ओप्षन के साथ जा सकते हो लाइपेज जो है तेल और वाशा को जो है बदलता है तो यहाँ पर सी ओप्षन सही गया चलिए देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन आपके स्क्रीन पे आ गया होगा कोशन है कि निमलिकित में से पितरस की क्या भूमिका होती है यानि निमलिकित में से पितरस की क्या भूमिका होती है A. बाशा का पैशी करन करता है B. स्टार्ज का पाचन करता है C. बाशा का पाचन करता है या D. इसमें से कोई भी option सही नहीं है Question तो आप समझ गए होगे बहुत ही असान है कि पितरस की क्या भूमिका होती है तो देखा जाए पितरस वाशा के वैशी करन में मदद करता है पितरस जो है बाशा को वैशी करन में मदद करता है और यह पेज एंजाइम को भी सक्रिय करता है पाचन के उद्देश से वाशा को पैशी करन के लिए पित में पित लवन के अवशकता होती है तो इसका मतलब देखा जाए तो यहां पित रश वासा को पैसी करन करता है इसका मतलब यह option आपका सही है यह सही है वासा का पैसी करन कर देता है तो पित रश की क्या भूमिका होता है वासा को पैसी करन कर देता है तो यह option आपका सही है चोड़े देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन आपके स्क्रीन पे आ गया है देखिए कोशन है कि निमलकित में से कौन सा हिमोगलोबीन का प्राथिमिक कारे है आकिर हिमोगलोबीन हमारे सरीर में क्या कारे करता है अब सोचेगा हिमोगलोबीन होता क्या है हिमोगलोबीन लाल रखकोश का महजूद होता है और यह मानब सरीर के उतकों को अक्सिजन पहुचाता है यानि हमारे सरीर के विविन भागों में हिमोगलोबीन जो है अक्सिजन पहुचाता है हिमोगलोबीन पूरे सरीर में अक्सिजन पहुचाने का कारे करता है और हिमोगल दीजो Just to tell our a क मतलम यह भुर 느 कि मारने के लिए कrole को मारने के लिएonia 04f गलत आपका सही है उक्सीजन का यह परिवबन करता है किने देखते हैं कोशन क्या है अगला कोशन आपके स्क्रीन पे आ गया है कोशन देखिए क्या है पौधों में सवर्षन होता है पौधों में सवर्षन किस समय होता है ए सिरफ रात में बी केबल दिन में सी केबल साम को और डी दिन और रात दोनों में तो आपको क्या लगता है क्या अंसर सही हो सकता है पोधे क्या सवशन दिन में करते हैं और दिन में करके भोजन मनाते हैं और भोजन करने का सवशन क्रिया सुरू होती है तो मैं आपको बता दूँ कि सवशन सब्द एक जैब रशायनिक प्रक्रिया होती है सवशन जो होती है एक तरह का जैब प्रशायनिक प्रक्रिया है जिसका उप्योग कारवने की योगिक में उर्जा जारी करने के लिए किया जाता है यारी कारवने की योगिक में उर्जा का परसार होता है जिसके उप्योग विभीन सरीरी गत्विदियों में करने के लिए किया जाता है और पौदों में करता है और कारवन डक्साइड को जो है अंदर लेता है लेकिन यही पर किया रात के समय जो है उल्टी हो जाती है वो अक्सिजन जो है लेता है और कारवन डक्साइड छोड़ता है तो यह काफे महतपून है आपने यह भी सुना होगा किसी-किसी वेक्तियों के मुह से कि रात म और इंसान मर जाता है, दूस्तो मरता इस करणगी, क्योंकी पौधा भी carbon dioxide चॐर रहा होता है, जो previously 2 proton क्यों carbon dioxide मिलके carbon monoxide gas बना देता है, और carbon monoxide गैस जो होती है, एक तरह गा विशेली गैस होती है जिसके कारण इंसान की मित्यू हो जाती है ना तो पेर पर कोई भूत होता है और ना ही कोई चुरेल होता है होता इतना सा है कि पौदे भी करवनटक साइट छोड़ रहे होते हैं और हम भी करवनटक साइट छोड़ रहे होती है तो देखा जाए तो यहां option D सही है पोड़े श्वर्षन दिन और रात दोनों समय में लेती है नई कोशन किया है अगला कोशन सब्सक्राइब करने के लिए होती है यानि सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए होती है और इस परक्रिया में सरीर की कोश्काओं में गुलकोच को तोरकर उर्जा मुक्त करती है तो इसका मतलब यहां पर ऑप्शन सी सही है यहां पर गुलकोच का ऑक्सिक्रन होता है शुवशन के दौरार मुलकोच का अखिक्रन होता है यानि सी याफ्षन आपका सही है चौह के ला कॉशनؑ नापके हम आगए आया देखिए कोशन कि बाये अलिंद को सुद रख्त कहां से प्रधान होती है कहां से प्रधार कोशन समझ में आ कोशन कि जो वह हिंदि से सी फेवरेक के नसों से या इनमें से कोई भी नहीं सही ऑप्शन है तो आप अपना अंसर समझ सकती हो और अपने नोट बुक में लिख सकती हो और जैसे कि मैं आपको बता दू कि एक लाइन है कि फुफु सी राएं ऑक्सिजन युक्त रख्त को फेवरेक से हिर्दय तक स्ताद्रित करती है फुफु सीरा जो है फुफु सीरा ऑक्सिजन युक्त रख्त को फेवरे से हिर्दय तक स्ताद्रित करता है फेवरे से ऑक्सिजन युक्त रख्त फुफु सीरा के म इसका मतलब देखा जाए तो यहाँ पर सबसे महतवपूर्ण रोल किसका हुआ रक्त फुफुस सिरा का और रक्त फुफुस सिरा कहाँ पर को option है देखिए C option जो है सही है फेफरे के नसे यहाँ पर देखा जाए तो हिंदी है इसलिए हिंदी जो है हिंदी में convert हुआ है तो इसका यहाँ पर फुफुस सिरा होगा यानि c option आपका रहे चाही फुफुस नसे यानि फुफ़ुस सिरे फेफरे लिखा हुआ है तो फुफुस ये सिरे भी आप Pros scientist हो तो c option आपका सही हमारे समक्ष रहा है कोशन है कि वह परक्रिया जिसके माध्यम से पौदो की जरे मिट्टी से पारी अफ्शोषित करती है वो कौन सी परक्रिया है क्या उसे हम सवेद कहते हैं या भी असमस कहते हैं या सी प्रसार कहते हैं या इन में से कुछ भी नहीं है आपका जो भी अंसर है वो काफी महत पूर्ण होगा आप अपना अंसर जो है सोच सकते हैं जैसे कि आपको मैं बता दूँ कि पौधर की जरे प्रास्टरन के माध्यम से मिट्टी से पाने के अफ्शूषित करते हैं और देखा जाये तो प्रास्टरन क्या होती है प्रास्टरन को हम अस्मोसिस कहते हैं ठीक है लेकिन हाँ सोचिए कि अस्मोसिस वर्ड तो कहीं लिखी नहीं है लेकिन मैं बता दू बी ओप्शन आपका सही है अस्मोसिस इसमें जो अथा सा मिस्प्रिंट हुआ है ठीक है लेकिन B option आपका सही है Asmosis इसे हम प्रासरन भी कह सकते हैं हिंदी के word बहुत ही तकलीफ दायक होती है और English के एक word के कई अर्थ होती है अब देखिए हम यहाँ पर जो है Asmosis को Asmos भी कह सकते हैं इसको हम प्रासरन भी कह सकते हैं तो इसका B option सही है B option जो है प्रासरन या Asmosis यह option सही रहेगा अगला कोशन हमारे समक शाया है कोशन है अत्यदी सक्रिय नालिकाओं का एक network जिसे माद्यम से धमनिया और नसे जुरी होती है धमनिया नसे किस से जुरी होती है उसे क्या कहते हैं कोशन हमारा यही है कि अत्यदी सक्रिय नालिकाओं का एक network जिसके माद्यम से धमनिया और नसे जुरी होती है उसे हम क्या कहते है कोशन आप समझ गये होगे क्या कहते है क्या उसको बीना कावा कहते है या भी कोशिकाओं कहते है यसी वल्ले कहते हैं इसमें से कोई नहीं कि देखा जाया तो कोशन बहुत ही दिल्चस्प हैं और इसका अंसर भी आपको समझ होना चाहिए क्योंकि के ऊंतर गयते हैं एकजाम में यह क कोशन के साथ सकत शाही कहा हो देखते हैं इसका क्या है अगला कोशन हमारे समक्षाल जहाएगा है कोशन है, अमिमा में भोजन का पाचन कहां होता है काफी महतपूर कोशन है option ये कहता है कोश्का द्रव्य में B कहता है नाभिक में C कहता है खादरितिका में और D कहता है इसमें से कोई नहीं question काफी interesting है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अमिवा में भोजन का पाचन इन जाइमों की सहता से भोजन रसधानी में होता है अब भोजन रसधानी में होता है तो रसधानी तो यहाँ option नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि भोजन रसधानी को हम खादरितिका भी कहते हैं यानि C option सही है तब ही कहते हैं हिंदी में आपको बहुत मेनत करने की जरुत परता है कि यहाँ पर अगर examiner ने शब्द अगर बदल दिये तो आप फस जाओगी अब देखिए रसधानी में होती है तो रसधानी को हम खादे रितिका भी कहते हैं अगर रसधानी मैं बोल दू सिरफ तो आप confuse हो जाओगी और option में तो रसधानी कहीं लिखी भी नहीं गई है तो यह कोशन हमारे समक्ष आ गया है कोशन है कि निमलिकित में से कों सा सरीर का अंग गंदे रक्त को फिल्टर करता है ए फेफरे बी दिल सी गुर्दे और डी इन में से कोई नहीं कोशन काफी इंट्रेस्टिंग है और यह आपको पता भी होना चाहिए कि किस सरीर के अंग को हम जो है मजबूत और स्ट्रॉंग रखें किकि वह हमारे गंदे रक्त को फिल्टर करता है आपको पता दूँ गुर्दे गुर्दे का मतलब होता है किड्नी ठीक है गुर्दे का मतलब होता है किड्नी किड्नी जो है रक्त के विशात्मक पदार्तों और करते हैं और को बाहर निकालती है इसका मतलब यहाँ पर गुर्दे जो है सी ऑप्षण आपका सही और शही घखा होगा यहाँ पर आपका सही जाता है तो सी ऑप्षण के साथ जा सकते हूं चुले देखते हैं क्या है अगला कोशन हमारे समक्षा आ गया है कोशन यहां पर है कि गलाइकोलाइसिस परक्रिया कोशिका के किस भाग में होती है गलाइकोलाइसिस कोशिका के किस भाग में होता है क्या ए नाभिक में होता है या बी मैट्रो कॉंडिरिया में होता है AC क्लोड़ोप्लास्ट में होता है या D कोशिका द्रव्य में होता है तो यह कहां पर होता है कोशन काफी दिल्चस्प है ग्लाकोलाइसिस प्रकिरिया कोशिका किस भाग में होती है अगर आपने NCRT बुक परहा होता तो आपको पता होता कि ग्लोकलाइसिस कोशिका द्रव्य में होता है ग्लोकलाइसिस जो होती है कोशिका द्रव्य में पाया जाता है और साइटो प्लाजमा एक जेल जैसा पदार्थ या तरल पदार्थ के रूप में होता है जो कोशिका के अंदर महजूद होती है कहां होती है महजूद कोशिका के अंदर और कोशिका जिल्ली से ये गिरा हुआ होता है इसमें अधिकतर पानी लवन और प्रोटीन सामिल होता है यह इसमें पानी लवन प्रोटीन का जो है समाहित होता है और कोशिका के अंग कोशिका द कोशिका द्रव्य यानि इंग्लिश में हम इसको साइटो प्लाजमा भी कहते हैं तो डी ओप्षन आपका सही है कोशिका द्रव्य यानि साइटो प्लाजमा तो चलिए देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन आपके स्क्रीन पर आ गया है कोशन है कि निम्लिकित में से क कौन स्वेंपोसी जीवों का उधारन है एक कबक और वाइरस बी वाइरस और वेक्टिरिया सी हरे पौदे और कुछ जीवानू और डीन में से कोई नहीं कोशन तो समझ गए हो गया कि कौन स्वेंपोसी जीवों का उधारन स्वेंपोसी जो अपना भोजन स्वेंप बनाते हैं स्वेम पोशी के बारे में अगर मैं बता हूँ तो कहते हैं वे जिव जो अपना भोजन स्वेम बनाने के लिए और कारवनिक सोत्रों से प्राप्त समागरी का उपयोग करते हैं क्योंकि वो अपना बोजन स्वेम बनाते हैं आम तोर पर स्वेम पोसी कुछ परकार के वेक्टिरिया सेवाल और पोदे होते हैं या देखा जाए तो वेक्टिरिया सेवाल पोदे होते हैं उधारन के लिए सैनो बेक्टिरिया सैनो बेक्टिरिया भी स्वेम पोसी होती है और स इसका मतलब जो है option c सही है option c हरे पौद्यार कुछ जिवानु हरे पौद्यार कुछ जिवानु जो है स्वेम पोशी जीव का सबसे अच्छा उधारन है तो चलिए देखते हैं अगला कोशन किस उधारन की तरफ जो है मिसारा करता है अगला कोशन हमारे समक्ष आ गया है कोशन है कि पोशन की स्वेम पोशी विधी में निम्र कित में से क्या अवश्रक है यहाँ पर हमें कुछ समागणी दे दी गई है जैसे सुरज की रोशनी बी कलेरोफील सी पानी और करवेंडकसाइड और डी उपड़ के सभी यह सारे अप्षन जो है इस परकार द्रशारे हैं कि पोशन की स्वेम पोशी विधी में क्या अवश्रक है स्वेम पोशी जो अपना पोशन स्वेम बनाते है वो जीव जो है इनमें से किन चीजों का स्वेम पोशी आटो ट्रॉप सब्दकार दोता है स्वेम पोशी तो स्वेम पोशी उन जीवों को संधरवित करता है जो परकास पानी करवंडकसाइड और अन्नेरसायनों का उप्योग करके अपना भोजन स्वेम बना सकती है यानि यह अपना भोजन स्वेम बना सकती है और सैवाल भूमी पर पौदhe और पानी में सैवाल तो इसका मतलब option जो है डी सही है यानि उपर सभी स्वैम पोसी जो है अपनी भोजन पोसी विधीं में बनाने के लिए सुरज की जो बत् colored का उपरों ने करते हैं और साथ में देखा जाएं तो पानी और कर्वahan का भी उपयोग करते हैं तो इसका मतलब यहां पर डीं साहिए है उपर के सभी जो है पर objective करते हैं तो देखते हैं अगला कोशन क्या है है कोशन है कि परकाश संसुलेशन में प्रियूइक हरारंग द्रव्य निमलित में से कोन सा है यानि परकास अनेशन आप ने समझा यह होगा पढ़ा ही होगा उसमें nano कौन सा है किया हरा जो बात करें तो हमोगलो मिंट हो जाता है देखा जा तो बीच जो है इलमिनेट वाजा जो पादम कोश्रका में महजूद होता है यानि सारे पादों में कलीड़ Україū महजूर्ञोल होता है अपना स्वेम के भोजन को संसित करने मदद करता है तो यहाँ पर देखा जाये तो क्लोड़ोफील इन्पोर्टेंट रहा जिसका मतलब ए ओप्षन आपका सही गया यानि ए क्लोड़ोफील प्रकास अनले से प्रिजित हरा रंगबंदक जो है क्लोड़ोफील ही होता है यानि ए औप्षण आपका सही है आप ए औप्षण के साथ जा सकती हो दीखते क्या है अगला कोर्शन हमारे समक्ष हाया है क्लोड़ोफील मुख्य रूप से पौदे के निमिलिकित में से खिस भाग में स्थीत होता है जो क्लोड़ोफील होता है वह एक्शुली में पौदर किस भ होँएयानि कुत्ते जाल बोलता है उस मिख नोता है देखिए बिल्गुल यही बिचित्र रह ऐसे lep में पाए जाता है ना जी कुत्तों की भोक्रण में पाए जाता है तो Byकुल यहां पर जो है एक तरह का ओड है तो दिसreek बुद आपके समुन है तो मैं बता दूँ आपको क्लेटफिल मुख्य रूप से पौधे की पतियों में महजूद होती है और यहीं पर पौधा अपना भोजन बनाता है सूरे के प्रकाश में और इसी के कारण जो है वो धर्तिस से जरो से पानी और मिर्नल को अबजूर्ब करता है तब जाके पौधे जो स्टोमेटा भी होता है जिसे हम रंद भी कहते हैं और रंद का काम होता है ऑक्सिजन का एक्स्चेंज करना ठीक है तो इसका मतलब जो है ऑप्शन सी आपका सही है कि अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है कि निमलेकित में से कौन सी मानव सरीर के सबसे बड़ी ग्रंत कोशन है कोशन यहां पर बहुत काफी दिल्चस्प है कहते हैं जो बच्चों को पता होगा वो उनके लिए बहुत ही असान होगा ठीक है देखा जाएं तो यह उप्शन के अंतर का था हम इन CRT के बुकों को इनलाइस करें तो हमें उसे एक फैक्ट मिलती है कि युकरित मानाव सरीर के सबसे बड़ी ग्रंती है और यह माना में महतवन भूमिका निभाती है लीवर सरीर के सबसे बड़े अंगों में से एक है यानि देखा जाए तो यह काफी महतवपून है युकृत को हम लीवर भी कहते हैं तो आप confusion मत होना युकृत को हम लीवर भी कहते हैं और लीवर जो है सरीर के सबसे बड़ी अंगों में से एक माना जाता है जो हमारे सरीर में हानिकारक दवाओं और परदारतों को metabolize करके deoxify और filter करती है और वो vitamin खनीजों का भंडार भी करत है जो protein enzyme और पित का sensitization करता है तो हमारे सरीर में सब से बड़ी जील सिछे हम we WAY जी वर कहते हैं दो जीवर का मतलब होता है लीवर ठीक है लीवर आलिवर का मोभी का होता क्या है हिए अगला कौशन काभी कोशन का कौशन का कौन सा तरीका कबक में पाया जाता है तरहे है का veux क्या स्वैम पॉष्ण होता है यह उसे स्यट्र ट्रॉफ़िक पॉष्ण कहते हैं यसी है फेल जाई कॉष्ण कहते हैं यह इन में से कोई नहीं देखा जाए तो आपका बी उप्शन सैपर्टॉफ़्फिक पॉष्ण जो लिखा ओवा है उसका मतलब हम मित्व पोशी भी कह सकते हैं मैं इसलिए आपको सही ऑप्शन का बात बता रहा हूं कि आप बाद में यह न कहें कि सेप्रट्रॉफिक पोशन हमें समझी नहीं आया तो ही तो कहता हूं कि यहां पर तृपान स्टेडी सेंटर इन्हीं बातों का इनलाइज करता ह एक्जामनर वहां पर ऑप्शन में इंग्लिश को हिंदी में जो है कनवर्ट करके दे देगा और आप केंफ्यूज हो जाओगे कि भाई मैंने तो ऐसा कोशन कभी देखा ही नहीं और ना कभी नजर आया तो इसका अंसर होगा क्या यही सबसे बड़ी जो होती है हिंदी मेड के बच्चे होते हैं और प्वर्ट का अध्यन करें और इसलिए आपके समक्ष्स दोनों ही वर्ड मैं उपस्ठित करता हूं जो कभी महतवपून होता है तो मैंने आपको बता ही दिया कि यहाँ पर क्या हो सकता है देखा जाए अगर मैं इस question को analyze करूँ तो कहते है separate traffic यानि मित्व पोशी पोशन पोशन जो है सेट्रोफेक्स में होता है और कबक और मिट्टी के जिवानों से जुरा हुआ होता है तो इसका मतलब यहाँ पर option B सही ह इंग्रिश में हम separate traffic portion कहेंगे और हिंदी में हम इसको myth potion कहेंगी myth potion कहेंगे यानि इसका B option सही है myth potion और इंग्रिश में separate traffic portion तो B option के साथ आप जा सकते हो B option आपका सही है चलिए देखते हैं अगला question क्या है कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है कि रक्त चाप मापने के लिए पर्यूक्त उपकरन को हम क्या कहते हैं आपने देखा होगा कि डक्टर के पास जो होता है एक blood pressure नापने वाला machine होता है इसको punching करकर के जो है आपको बाजू पर लगा कि उसको रक्त चाप मापता है तो उस machine का न क्या कहते हैं कि अरगत डामापी कहते हैं यर भी और मिटर कहते हैं यसी दिल्प q Quran यहां बहुत रिचस्प है ठीक है तो देखा जाए तो मानम में रक्त मापने के लिए रक्त दाव मापी उपकरन का उपयोग किया जाता है जिसको इंग्लिश में हम सिफ्रो मैं मैंनो मीटर कहते हैं का उपयोग किया जाता है और रक्त दाव मापी का उपयोग करके प्राप्त रक्त चाब रिडिंग को दो संख्याओं में हम बार देते हैं और वो दो संख्याओं जो होती है sister law leak होती है यह diastolic दवाब को इंदिज करता है यानि दो तरका होता है sister law leak sister law leak जो होती है 120 प्लस माइनस होती है और diastolic जो होती है 80 प्लस माइनस होती है तो यह जो होती है काफी महतुपून होता है और इसको mm hg में हम represent करते हैं तो यह काफी महतुपून fact थी और देखा जाए तो option आपका जो है रक्त दाप मापी कहते हैं यह option सही है लेकिन अगर इसको हम इंग्लिश में option लिए तो हम इसको लिखेंगे सिर्फ गर्मोनो मीटर तो इसको कर्फ्यूज मत होना यह जो है रक्त मापी सही है और सिपनो मैंने मीटर जो बात में बता रहा थ वह भी सही हुए उसको इंग्लिश में कहते हैं इसे हिंदी में कहते हैं अगला कोशन हमारे समकश ? कोशन कि मनुत में रक्त जाप की समाने सीमा क्या होती है देखिए आप बलड प्रेशर तो चेक किया ही हो गए या ड्जक्टर की चेक करते हुए देक यह हो गए यह तक्र27 बेस पर तो क्या हमें सबसे पहले यह जानना जरूरी नहीं है कि माना में रख्ट चाप की समाने सीमा क्या होती कितना रख्ट चाप जो है हमारे सभी में होना चाहिए यानि ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए तो यहां पर ऑप्शन दिया गया है 120 बटा 80 मिली एकच जी 120 बटा 90 mm एकच जी और सी कहरा है 106 बटा 80 मिलीमिटर एकच जी और डी कहरा है 130 बटा 80 मिलीमिटर एकच जी तेकि कोशन बहुत काफी दिल्चस हुए है और आपको जो है पिछले कोशन मैंने समझाने कोशिश भी किया था कि 180 प्लस माइनस ठीक है 120 प्लस माइनस और 80 प्लस माइनस ठीक है 120 नहीं ठीक है तो यहां कंफ्यूज होने के जिरूत नहीं है 120 प्लस माइनस 5 और 80 प्लस माइनस 5 तो यह काफी महत पूर्ण बात है और समानने बात के अंतरगत हम देखे एक फैक्ट और NCRT के अंतरगत रग्ट की समानने सीमा 120 से 80 mm mmHg से कम संक्याम वर्दित किया गया है यदि रख्चाप में परिणाम इस श्रेड़ी में आते हैं तो हमें संतुलत अहार और व्याम जैसी हिर्दै संबंद आतों को अपनाना होगा यानि देखा जाया तो समानने रख्चाप जोती है 120-80 mmHg यह यह उप्षन के साथ आप जा सकते हो यह उप्षन आपका सही है तो देखते हैं अगला कोशन क्या है है अगला कोशन हमारे समक्ष आ गया है कोशन है कि निमलिकित में से कौन सी परक्रिया परकाश उर्जा को रशायनिक उर्जा में परवर्तन करता है वो कौन सी प्रक्रिया है जिसमें प्रकाश उर्जा को रसाइनिक उर्जा में परवर्थित किया जाता है क्या ए शवर्षन है या भी स्वेद है या सी प्रकाश संस्लेशन है या डीन में से कोई नहीं है कोशन बहुत कावी दिल्चस्प है अगर आपने NCRT बुक फोलो किया होता तो एक बात आपको समझ होती कि प्रकाश संस्लेशन एक जैप प्रक्रिया है जिसके माध्यम से पौधे सूर्य और और कारवनिक सोत्रों के प्रकाश से अपना भोजन बनाती है और हर पौधो प्रकाश संस्लेशन द्वारा प्रकाश उर्जा को रसाइनिक उर्जा में परवर्तन करते हैं या वे कारवन डक्साइड से कारवन की कारवनिक योगी की में सक्षम होती है यानि पौदेज होते हैं, परकास उर्जा को रसाइणि उर्जा में परवर्तन करनेती में सक्षम होते हैं, और इसमें कारवन डॉक्षब से कारवन को कारवन की योगी की में बनाने के लिए महत्ताफून होते हैं, तो देखा जाए, तो option यहाँ पर C सही है, परकास संसलेशन परकास संसलेशन एक एक सी परकिरिया है जिसके द्वारा परकास उर्जा को रसायनिक उर्जा में परवर्तित किया जा सकता है यानि c option आपका सही है जिन बचों ने ATP का पुन्य रूप क्या है ? क्या A, Adenosine Diphosphate कहते हैं ? या B, Adenosine Phosphate कहते हैं ? या C, Adenosine Phosphate कहते हैं ? या D, N में से कोई नहीं देखे, क्वेशन बहुत दिल्चस्प है और कई बार इग्जाम में आया है तो यह आपको समझ होना चाहिए और आपको एक बात भी पता होना चाहिए कि ATP का मतलब जो होता है Adenosine Tri-Fosphate होता है यानि देखा जाए तो C option सही है और एक और बात में बता हूँ तो यह एक उच्छे उर्जा आनू है यह एक उच्छे उर्जा आनू है जो मानव सरीर, जनवरो और पौधे आदी की कोश्काओं में पाया जाता है ATP कहां पाया जाता है मनुष्य सरीर में जनवरो में पौधो की कोश्काओं में पाया जाता है यानि सभी के कोश्काओं में पाया जाता है और यह कोशिकाओं द्वारा अवशक उर्जा का भंदार रापूर्थी करने में सक्षम होता है यानि ATP के अंतरकाती हमें उर्जा प्राप्त होती है तो इसका मतलब C option सही है ATP का पुल्फम जो है एड़नो साइन ट्राइफास्फेट है यानि C option आपका सही है C option के साथ आप जा सकती हो चलिए देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है किसी वेक्ती के रक्त से यूरिया को अलग करके उसे साफ करने के लिए निमले कितमेंसे किस परक्रिया का उप्योग किया जाता है टेखिये इंसनों के रक्त में अडिया मिल जाती है लेकिं उसको साफ करना बहुत जरूरी है तो साफ करने के लिए Хं कौनसा मैथड का उप्योग करते हैं कोशन समझ भाया किसी वेक्ती के रक्त से उडिया को अलग करने की बिधित को हम क्या कहते है क्या A छानने का काम करते हैं या B असमस कहते हैं यानि ओस्मोसिस ठीक है C डालेसिस कहते हैं हम क्या कहते हैं या डीन में से कोई भी आप्शन सही नहीं है तो आपको जो है इसका अंसर सही पता होना चाहिए क्योंकि आप भी एक मनुश्य हो और मुनश्य को हर बात पता होना जरूरी है मैं आपको बता दू तो डायलोसिस एक परक्रिया है जिसके उप्योग विक्तियों के रक्त से इडिया को अलग करके उसे साफ करने के लिए प्रियोग किया जाता है यानि आपका उप्शन यहाँ पर C सही है यानि डायलोसिस डायलोसिस एक परक्रिया है जिसके दौरा विक्तियों के रक्त से इडिया को अलग करके साफ किया जाता है यानि डायलोसिस एक मैथड है यानि C आप्शन सही है तो देखते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है कि निमलिकित में से कौन सी नली गुर्दे को मुत्रासर जोरती है यानि किड़नी को मुत्रासर जोरती है कौन सा है क्या ये मुत्रवाइनी है बी मुत्र मार गए सी छोटी नली है या डी निफ्रोन है कोशन यहाँ पर बहुत ही काफी दिल्चस्प है ठीक है कि कौन सी नली जो है गुर्दे यानि किड्नी और मुत्रासर को जोरती है देखा चाहिए अगर आप NCRT भूक फोलो कर रहे हो तो उसमें एक बात लिखी हुई है कि मुत्रवाइन संक्रिय नालिका है मुत्रवाइनी जो है संक्रिय नालिका है जो मुत्र को गुर्दे से मुत्रासर तक ले जाती है और मुत्रवाइनी वह नालिका है जो गुर्दे और मुत्रासर को जोरती है तो इसका मतलब देखा जाते है यह option आपका सही है यह statement बताती है कि यह जो है सह है ङयानि मुत्रवाहिनी नली है जो गुर्दे और मुंतराष्च को आपस में जोडती है जोंगी काफी मैत पून इस विश्न क्या है एंगला कुछन हमारे समक्षा गया है कोशन है निमल कित में से कौन सा बड़ी आत का कारे है आखिर बड़ी आत हमारे सरीर में कौन सा कारे करती है ए भोजन का आत्म साथ करती है बी बाशा को पचाती है यसी कर्वो हेड्रेट का पचन करती है या जल का अप्स्रोशन करती है आखिर बड़ी आत का कारे क्या है हमारे सरीर में आपको पता है क्या हो सकता है तो आपको अंसर देना चाहिए मैं आपको अगर NCRT के रिगार्डिंग बता हूँ तो कहते हैं बड़ी आथ को कारे में पानी और एलक्टोलाइसस को अफशुद करना होता है यानि बड़ी आथ का कारे होता है पानी और और इसका मतलब आप्षन जो है आपका डी सही है जो है बड़ी आत जो है पाणी का अप्सुर्शन करती है यानि पानी का जो आप्शुशन होता है बड़ी आत में होता है क्या आपको ये बात पहले पता था अगर पता था तो कोमेंट बॉक्स पर जरूर लिखना चलिए ही है यानि फेफरे का कारे क्या है फेपरा हमारे सरीर में क्या कारे करती है क्या एस वर्षन के लिए कारे करती है या भी के लिए कारे करती है या सी ब्रो इकॉल्स के कारे कारे करती है डी टेक्विया के है और यहाँ पर और भी महतुपन बात है कि बहुत से वर्ड जो है इंग्लिश में ही हैं तो आपको पता होना चाहिए कि फेफरे का कारे क्या होता है देखा जाए अगर मैं इंसी आटी के फैक्ट के अंतर बता हूँ तो इल्वियोली फेफरे की कारत में काई है जो गैस विन करती है और गैसों का विनियम स्थल होती है तो देखा जाए फेफरे का कारे जो होती है अल्वियोली करती है जो की गैसों का जो है विनियम करती है लेन देन जो है अल्वियोल से ही होती है इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही है बी ऑप्शन के साथ आप जा सकती हो चलिए अगला कोशन क्या है अगला कोशन हमारे से ही जुड़ी हुई है कि एक मिनट में मनुष्य का दिल कितनी बार धरकता है एक मिनट में मनुष्य का दिल कितनी बार धरकता है क्या एक सो आठ बार क्या भी एक सो बीस बार या सी एक सो असी बार या डी बहत्तर बार लेकि दोस्तो का दिल जो है सधारन मनुष्य का दिल कितने बार धरकेगी कोशन यहाँ पर यह है कोशन में आपका इंफ्यूज मत होना हमसे बच्चों का नहीं पूछा हुआ है एक सधारन मनुष्य का पूछा हुआ है यानि व्यासक का और मैं आपको बता दू एंसी आटी के अंतरगत एक प्यास मनुष्ट की समानने विश्राम हिर्दय गती यानि समानने विश्राम अवस्था में जो इसकी हिर्दय गती होती है साथ से सो बीट परती मिनट होती है यानि धरकती है साथ से सो के बीच जो है धरकती है जो अराम के समय धरकने की दर्ज होती है 100 BPM होती है से अधिक होती है यानि 100 होती है अराम के समय तो इसके लिए जो देखा जाए तो टैचिकिया कहा जाता है इसे हम जो ये अराम के इस्तिती में धरकता है उसे हम टैचिकाडिया कहा जाता है राम के समय दिल की धरकन की दर साथ पी बीपीम से कम होने को हम बैडिकाडिया कहा जाता है यानि हम इसको बैडिकाडिया कहा जाता है जब वो कम धरकती है जब अधिक धरकती है तो हम इसको टैचिकाडिया कहती है और कम धरकता है तो हम बैडिकाडिया कहा जाता है नींद के दोरान दिल की धरकन की सीमा गती जो होती है 40-50 बियम समानने मानी जाती है यानि सोने टाइम आपका धरकन जो है बहुत ही कम धरकता है 40-50 के रूप में धरकती है तो देखा जाए तो एक व्यक्स मनुष के समानने विश्राम हिर्दय गती जो होती है 60-100 बिट मिनट के प्रती होती है तो इसका मतलब यहाँ पर अप्शन D सही है D आपका सही है 72 बार धरकती है तो एक मिनट में मनुष का दिल जो ही जो व्यक्स मनुष है उसको 72 बार धरकेगा तो यानि D option आपका सही है तो देखते हैं ऐगला कोशन हमारे समख शागया है कोशन है कि मनुष्य में सवर्षन के लिए अंग का कोन सा जोरा होता है मनुष्य में सवर्षन के लिए कोन सा अंग का जोरा होता है क्या किड्णी काmpfen होता है या भी फेफरे का होता है यह सी हाथ का होता है इसमें से कोई नहीं तो बिल्कुल ही और ऑप्शन है देखा जाए मैं आपको बता हूँ कि फेफरे महतुपूर अंग है जो मनुश्य के शवाशन में मदद करती है और शवाशन सब्द का आर्थ है एक जैव रशानिक प जो है एक महतु पूर्ण के लिए एक महतुपूर जो है मनुश्य में सवाशन के लिए एक महत्व पूर्ण जोड़ा अंग है अगला कोशन हमारे समक्षा गया है कोशन है कि मनुष्य में शुष्वाशन वर्नाक निमलीगत में कौन सा है सुवाशन वर्नाक कौन सा है का ए इंजाइम है B हिमोगलोबीन है C इनसुलीन है या डीन में से कोई नहीं है देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर काफी दिल्चस्प कोशन है और समझने वाली है कि मनुष्य में सुवाशन वर्णाक निमलिकित में से कौन सा है ठीक है तो मैं आपको एक बार बताऊँ कि हिमोगलोबीन मानम रक्त में महजूद होता है हिमोगलोबीन तो आपको पता ही है कि मानम रक्त में होता है हीमोगलोबिन के कारणी हमारा रंक्त लाल नजर आता है क्योंकि ये अरेन को अपने साथ रखा हुआ होता है कहते हैं इसका रंग लाल होता है और ये मनुश्य में शованияशन वरनक होता है आप सोचिए का शπάसन वरनक कैसे हो सकता है सांस लेन कैसे ले सकता है यह मानव असित्व के लिए महत पून है जो कि यह गुलित अक्सिजन लिए जाता है आपको पता होना चाहिए कि हिमोगलोबीन में ही अक्सिजन घुली हुई होती है यानि बलड में अक्सिजन घुली होती है जो कि हिमोगलोबीन में होती है और ये हिमोगलोबीन जो है सरीर के हर एक पार्ट में दौरती है यानि आपको अक्सिजन हर एक पार्ट तक पहुचाती है तो इसका मतलब देखा जाए तो मनुश्व में सवाशन वर्नक जो होती है हिमोगलोबीन होती है हिमोगलोबीन ही है जो सरीर के वीविन वीविन भागों तक अक्सीजन को लाता है ले जाता है तो मनुष्य में सुवाशन जो वरनक अंग है वो हिमोगलोबीन है और हिमोगलोबीन के कारे मैंने समझाई दिया जो की काफी महतपून है अगरा कोशन हमारे समक्ष आ गया है कोशन है कि मनुष्य में अहार नाल की अनुमानित लंबाई कितनी होती है देखिए मनुष्य में अहार नाल होती है और अहार नाल की कितनी लंबाई होती है क्या A एक मीटर क्या B छे मीटर से नौ मीटर या C तीन मीटर से चार मीटर या D इन में से कोई नहीं देखिए जिनको पता होगा वो फटक्स अंसर देंगी लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मनुश में अहार नाल की अनुमती लंबाई जो होगी किन बातों पर डिपेंड करेगी तो मैं आपको बता हूँ कि अहार नाल एक सदत मार्ग है अहार नाल जो ए पाचान तंत्र का एक महतुपून हिस्सा है क्योंकि यह भोजन को पाचान तंत्र के विविन भागों तक पहुचाती है और यह ग्रास नली से गुर्दे का लगभग 9 मिटर लंबा होता है यह देखा जाया ग्रास नली से लेकर गुर्दा तक 9 मिटर लंबा होता है तो यह यह यहां पर उत्तर देखा जाए तो B सही है जोगी 6 मीटर से लेकर 9 मीटर की बात यहां पर सार्थक सीद होगा तो यहां पर B option सही है कि मनुष्य में हार नाल की अनुमानल लंबाई जो है 6 से लेकर 9 मीटर के मद्ध्य है तो B option आपका सही है जो देखते हैं अगला कोशन क्या है कि मनुष्य में कितने दूद के दात मद्ध्य होते हैं तो अपना अंसर जो है मुझे बता के बताईए अपने कॉमेंट बॉक्स में लिखके बताईए कि मनुष्य में कितने दूद के दात मद्ध्य होते हैं ठीक है यह option है 32, B है 38, C है 20, D है 24 तो कितने मनुष्य में दूद के दात मर्दूद होते हैं तो शायद आपके लिए देना कठिन है अर जिन बच्चों ने दे दिया उनके लिए भी अच्छी बात है कोमेंट करके जरूर बताईए मुझे कि आपको अंसर पता था अगर मैं आपको एक फैक्ट बता हूँ जो NCRT के अंतर गता है कि दात मानब स सरीर के अवश्रक अंगों में से एक माना जाता है और वो मानब सरीर कई गत्विदियों में भाग भी लेता है जैसे ही बच्चे दूद पीना सुरू करते हैं उनके दात निकलने सुरू हो जाते हैं और बच्चे के आम तोर पर 20 दात ही होती हैं जिने प्रात्मी अस्थाई या दूद के दात भी कहलाती हैं या देखा जाए बच्चों को जो 20 दात होते हैं उसको आम तोर पर हम प्रात्मी अस्थाई और दूद के दात के नाम से जाना जाता है तो देखा जाये तो इसका C option सही है कि मनुश्य में कितने दूद के दात महजूद होते हैं तो 20 जो होत निम्रे लिकट में से किस रूप में पौधे बायू मंडल से नाट्रोजन को अफूस्वित करती हैं। कोशन यहां पर बहुत इंट्रेस्टिंग है कि निम्रेवीक का जवाब देना बहुत महत्तुं होता है। और आपको जो है मेरे से पहले अंसर देना लाजमी रहता है इसे आप अपना नोलेज को भी समझ सकती हूँ कोशन तो समझ गए होगे कि पहुदे बाइयो मंडल से नाटोजन को कैसे अप्शुषित करती है तो देखा जाये तो इसका ऑप्शन डारेक्ट है नाट्रेट और न अंतिम कोशन क्या है हमारे समक्ष अंतिम कोशन आ गया है कोशन है कि निमलिगत में से कों सी शवशन अधिक कुशल है कि यह अव वाइवी यहां पर इंग्लिश के वर्ड उठाके दे दिया गया है aerobic, aerobic की मतलब होता है anaerobic का मतलब होता है तो आप confuse मत होना यानि in aerobic और B aerobic मतलब होता है और option C बोलता है A और B दोनों ही है या D बोलता है दोनों में से कोई नहीं है देखा जाए तो By V Saversion यानि aerobic saversion oxygen की उपस्थती में होती है aerobic जो होती है और oxygen की उपस्थती में होती है और aerobic के लिए oxygen का होना ज़रूरी है यानि By V Saversion नाम सी पता लग रहा है कि इसको oxygen की अशक्ता होता है लЕगिन देखा जाए तो aerobic saversion यानि अब IBC version में बरी मात्रा में उड़्जा निकलती है यानि देखा जाये तो A option अब IBC version में अधिक मात्रा में उड़्जा निकलती है और देखा जाये तो यह प्रति गुलकोच आनू का जो है 36 ATP आनूत्पन करती है और देखा जाये तो बहुत महतपून है कि aerobic जो है यहाँ पर aerobic जो है 36 ATP आनूतपन करती है यह नहीं देखा जाया तो B option जो है aerobic शवर्षन के 36 ATP आनूतपन करता है और यह बहु कोश्च के जीवू जैसे पौधे जनवरो मनुश्य आदी में काफी महत्वपून अपना अदा करता है रोल इसका मतलब B आपका option सही है aerobic शवर्षन यानि हम बाइवी सवर्षन कह सकते हैं B option B option aerobic शवर्षन यानि बाइवी सवर्षन सही है क्योंकि यह 36 ATP आनूतपन करती है और यह सभी बहु कोश्च के जीवों पौधे जनवरों मनुश्य के लिए महत्वपून होता है और यह काफी महत्वपून कोश्ण भी बन जाता है देखा जाए तो इसी के साथ हमारा यह जो कोश्ण है वो खतम हो जाता है काफी महत्वपून हमने यहाँ पर MCQ का रिलाइस किया समझा और जाना और आपको मज़ा भी आया होगा अगर आपको समझ में आया अच्छा लगा अगर आप दिल से तिरपान एस्टी सेंटर के मदद करने की विश्वास रखते हो तो जितना हो सक इस वीडियो को शेयर कीजी और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना होता है यूटूब से लिंक को कोपी करना होता है और वर्ट् पientosष्ति आइस देखर होता है अ अपनों के लिए हमेशा मदद की बहुत बड़ावना बड़ रहता है तो सचिये नहीं विचार न कीजिでした कि में अच्छा कीäch Emil के और यह तब समभब होगा जो सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो आपके लिए जो बहुत से ऑप्शन यहां पर खुल जाएंगे और यहां पर सारे वीडियो आपके बहुत भी असानी से मिल जाएंगे और आप एक बार प्लेलिस्ट पर जरूर जाएए वहाँ पर आपके अपने कख्षा का सारे वीडियो जो है इंतिजार कर रहा है तो सोचे नहीं विचार न कीजिए अभी तिर पार आपके डिस्टेंट को सब्सक्राइब करें निवाल में सेव कीजिए